क्या आपको भी Zero cost में घर को मैनेज करना पसंद है और आप भी मेरी तरह सोचते हैं कि कैसे Zero cost में सब कुछ अच्छे से मैनेज हो जाए, हमारा समय भी बच जाए और साथ ही हमारा पैसा भी बच जाए। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संगीता और मैं बनाती हूं यहाँ पर ऐसे वीडियोस जो आपको हेल्प करते हैं आपकी डेली लाइफ में। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जल्दी से कर लें सब्सक्राइब। चलिए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। जब हम ब्रेड लेकर आते हैं तो उसे खोलते हैं और उसे यूज़ करते हैं, जो लेकिन इसका जो टाई बैंड होता है ना उसे हम खो देते हैं या वो इधर-उधर कहीं हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो ब्रेड का पैकेट है उसे हमें ऐसे ही छोड़ना पड़ता है और जिसकी वजह से क्या होता है कि जो हमारी ब्रेड के जो पीस होते हैं ना वो सूख जाते हैं और हमारी जो ब्रेड है वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। तो इससे बचने के लिए आप पैकेट को इस तरीके से लीजिए और नीचे से उसे घुमा दीजिए और ऊपर का जो एरिया है उसे वापस नीचे फोल्ड कर दें। ऐसा करने से उसके अंदर एयर नहीं जाएगी और जो आपकी ब्रेड है ना वो हार्ड नहीं होगी, काफ़ी टाइम तक आपकी ब्रेड सॉफ्ट रहेगी। तो ये काफ़ी यूज़फुल टिप्स है अपनी किचन के लिए, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ब्रेड का यूज़ तो हर घर में होता है और बच्चे बड़े से सभी लोग पसंद करते हैं खाने में। तो इस टिप को आप ज़रूर फॉलो करें। तो देखिए कढ़ाई हम सभी यूज़ करते हैं और कढ़ाई में इस तरह के जो ऑयल के दाग होते हैं ना आगे या फिर पीछे के एरिया में वो लगे रहते हैं। काफ़ी धुलने के बाद भी होता है, ये निशान है वो निकलते नहीं हैं, काफ़ी ज़्यादा गंदे लगते हैं देखने में। तो इनको हटाने के लिए हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं फॉइल पेपर ले लीजिए और उसको इस तरह से फोल्ड करके बॉल बना लीजिए और उसके बाद में लेना है कुछ बूंद पानी के ले लीजिए और उसके बाद में आप कढ़ाई में इस तरह से छींटे डाल दीजिए और उसके फॉइल पेपर को लेके उसके ऊपर इस तरह से रगड़ें तो आप देखेंगे कि कुछ काला काला सा निकल रहा है। फिर उसे अच्छे से थोड़ी देर रगड़ने के बाद में आप कढ़ाई को अच्छे से वॉश कर लीजिए। आप देखेंगे कि जो आपका बर्तन है वो एकदम क्लीन हो चुका है और आपके बर्तन को एक नया रूप मिल चुका है। तो इस तरीके से आप अपने बर्तनों को इस तरह से यूज़ करके एकदम बिल्कुल नया जैसा कर सकते हैं। काफ़ी आसान होता है इस तरह से करना और थोड़ा-थोड़ा जब भी क्लीन करते रहते हैं ना तो बर्तन हमें हमारे जो होते हैं ना वो हमेशा ही क्लीन रहते हैं। तो इस टिप को भी ज़रूर फॉलो करें आप। तो जो हमारे कांच के बर्तन होते हैं उन्हें टूटने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है, तो उन्हें नॉर्मल बर्तनों के साथ डलिया में नहीं रखना चाहिए। और एक हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इस तरह की ट्रे या फिर थाली ले सकते हैं जिसमें हम कांच के बर्तन और अपने स्पून को रख सकते हैं। ऐसा करने से उन्हें सेट करने में भी हमें प्रॉब्लम नहीं होगी और उनके टूटने के चांसेस भी बहुत कम होंगे। ऐसा करने से आपके बर्तन बहुत टाइम तक चलेंगे, अच्छे से सेफ रहेंगे और आपके Kitchen में सारी चीज़ें बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहेंगी। तो बहुत लोग जब भी अपने बर्तनों को वॉश करते हैं तो डलिया के नीचे कोई टॉवल वगैरह लगाना पसंद करते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें ऐसा करने से बचना है क्योंकि टॉवल क्या होता है कि गीला हो जाता है, पानी पूरा सोख लेता है और उससे क्या बड़ी बदबू आने लगती है, जिससे कि पूरा घर बदबू से भर जाएगा। तो आप बास्केट को इस तरह से देखिए इस तरह से सिंक के ऊपर अपने जो टैप होते हैं ना उनमें फंसा के लगा सकते हैं, जिससे कि सारा पानी नीचे निकल जाएगा सिंक में और उसके बाद बर्तनों को आप अच्छे से सेट कर सकते हैं।
Kitchen में डायरी और पेन ज़रूर रखना चाहिए, इससे हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। Kitchen में जो भी सामान हमारा ख़त्म हो जाता है ना, उसे हम तुरंत ही यहाँ पे लिख सकते हैं, नहीं तो कई बार क्या हमारे माइंड से चीज़ें स्लिप हो जाती हैं और फिर हमें बाद में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। हमारा हिसाब हो गया या फिर Kitchen के सामान की लिस्ट हो गई या फिर कोई इंपॉर्टेंट डेट हो गई या फिर कभी कोई इंपॉर्टेंट डेट में हमें कुछ वर्क करना हो तो वो भी यहाँ पे आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो इस तरीके से अपनी Kitchen में आप डायरी पेन रखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। जो भी चीज़ें आप ख़त्म हो रहा है आपका सामान, वो सारी यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। तो इस तरीके से अपनी जो Kitchen है वहाँ पे एक डायरी और पेन को आप ज़रूर रखें। ऐसे बहुत ढेर सारे बर्तन होते हैं हमारे बर्तनों में, जब भी हम इकट्ठे वॉश करते हैं छोटी मोटी चीज़ें हमारी उसमें अंदर चली जाती हैं डलिया में और ज़रूरत पड़ने पे मिलती नहीं है। तो इस तरह से हमारी एक सीटी भी है, जैसे हमारी कुकर की सीटी हो गई, बर्तन के साथ हम इधर रख देते हैं इधर उधर और उसके बाद में फिर वो मिलती नहीं है ज़रूरत पड़ने पे। तो आप इस तरीके से छोटा सा एक बाउल ले सकते हैं और उस बाउल में अपनी सीटी को इस तरह से डाल के रख सकते हैं धुलने के टाइम पे या फिर धुलने के बाद के टाइम पे जब भी आप रखें तो आप इस तरह से डाल के रखें। तो ऐसा करने से जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी ना तो आपको सीटी वहीं पर मिल जाएगी और आपका कोई भी टाइम वेस्ट नहीं होगा। तेल की बॉटल हमारी Kitchen में बहुत ज़्यादा गंदगी फैलाती है। तेल की बॉटल के नीचे हमें हमेशा ही कुछ भी कोई भी छोटी मोटी लिड ज़रूर लगा के रखना चाहिए। ऐसा करने से क्या होता है कि जो हमारा वो एरिया है ना वो चिपचिपा नहीं होगा, एकदम बिल्कुल नीट एंड क्लीन रहेगा। बोतल को हमेशा क्लीन करने के लिए आप नैपकिन का या फिर न्यूज़पेपर का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बॉटल में ऑयल तो हमेशा ही लगा रहता है। तो जब भी आप बॉटल को यूज़ करें ना, हर बार यूज़ करने के बाद में उसे तुरंत ही क्लीन करके रख दे तो हमारा कभी भी काम नहीं बढ़ता है। तो इस तरह से आ, मैं हमेशा ही इस तरह से देखिए लिड का यूज़ करती हूँ। आप बॉटल के साइज़ का भी ले सकते हैं, बड़ा भी ले सकते हैं। तो कोई भी इस तरह से लिड लेके आप बॉटल के नीचे लगा सकते हैं। चीज़ें छोटी हैं लेकिन बहुत यूज़फुल होती हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। Kitchen में यूज़ होने वाले नैपकिन्स के लिए आप इस तरह का एक बॉक्स बना लें और उन्हें सारे नैपकिन्स को अपने एक साथ में ही रख दें। और जितने भी आपके पास नैपकिन्स होते हैं ना उनको एक साथ आप कभी भी ना निकालें, क्योंकि ऐसा करने से क्या सारे नैपकिन आपके एक साथ गंदे हो जाएंगे। आप एक नैपकिन निकालिए, उसे दिन भर यूज़ करिए, शाम को रात में उसे धुल के डाल दीजिए और नेक्स्ट डे आप उस दूसरा नैपकिन निकालिए और उसको वापस फोल्ड करके वहीं पर रख दीजिए। ऐसा करने से आपकी Kitchen है वो मैसी नहीं होगी। अगर हम सारे नैपकिन एक साथ ही निकाल लेंगे तो सारे ही गंदे हो जाएंगे एक साथ और हमारा काम बहुत ज़्यादा फैल जाएगा। इसलिए एक एक करके निकालें, यूज़ करें, वॉश करें, रख दें और उसके बाद में आप दूसरा निकालें। तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को अच्छे से organise कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो जाते जाते लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ भी जरूर शेयर करें जिससे उनका भी भला हो, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जल्दी मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care.